Hello student, hello everyone, hello student. चलिए जल्दी से लाइव बने, जल्दी से लाइव बने सभी लोग। आइए तो स्टार्ट करते हैं, अभी बढ़िया सा एक धमाका करते हैं, मशीन का रिवीजन का एक और मस्त वाला लेक्चर लगाते हैं। सभी लोग अपना लाइव आते रहें, सभी लोग लाइव आते रहें। चलिए तो देखिए, हम लोगों ने बात की थी, हम लोगों ने चर्चा की थी। चलिए स्टूडेंट तो देखते हैं, आज हम लोग जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। देखिए कल हमने इंडक्शन के बारे में मस्त वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट को पढ़ा और स्टडी किया। आइए तो आज चलते हैं, आज हम लोग चलेंगे, आज हम लोग चलते हैं कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट पर। और आज के हमारे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट की कहानी है, देखिए एक टॉपिक था जो कल रह गया था, जिसे हम कहते थे कुछ इस तरह से कि इंडक्शन का पावर फ्लो। तो इंडक्शन मोटर में एक या दो ऑब्जेक्टिव बनने का चांस देखिए यहां से रहता है, तो कुछ स्किप नहीं करना है रिवीजन में, पढ़ के जाइए और टू द पॉइंट पढ़ के जाइए एग्जाम के समय पर। देखिए बेटा, एक होता है power flow, power flow equation. Power flow equation देखिए, अगर किसी बच्चे ने पहले कुछ नहीं पढ़ा है तो ये इस तरह से अपना रिवीजन जरूर करके जाए अपने एग्जाम के लिए। देखिए सबसे पहले हम लोग चलेंगे कि होता है स्टेटर इनपुट, फिर स्टेटर इनपुट के बाद में देखने को मिलता है स्टेटर लॉसेस। क्या मिलता है? स्टेटर लॉसेस। फिर यहां पर आ जाता है एयर गैप पावर पीजी, यहां पर स्पीड है ओमेगा एस, फिर मिलता है माइनस कर दीजिएगा रोटर कॉपर लॉस, जिसे जाना जाता है पीआरसी के नाम से, और एक होता है मैकेनिकल मैकेनिकल डेवलप्ड पावर, क्या कहेंगे? मैकेनिकल डेवलप्ड पावर बोले तो पीएमडी के कारण जो टॉर्क होगा वो होता है टीएमडी, और बेटा एक होता है मैकेनिकल लॉसेस, क्या रहता है? मैकेनिकल लॉसेस। और फिर यहां पर मिलता है हमें शाफ्ट आउटपुट पावर, यानी कि पी शाफ्ट। ये चीजें देखिएगा। अब यहां पर जो इंपॉर्टेंट है, यहां चलते हैं, जो एयर गैप में यहां पर जो टॉर्क है टीजी, वो होता है पीजी अपॉन में ओमेगा एस। यहां पर जो स्पीड है वो होती है ओमेगा, और ओमेगा बराबर होता है one minus S into omega S, जो एक्चुअल स्पीड है। यहां से बेटा टीएमडी आता है पीएमडी बटे में ओमेगा, या ये कहें ये आता है टीजी के बराबर। दो चीजें यहां से बहुत जरूरी हो जाता है, पीआरसी बराबर में SPG, very very important formula, और एक होता है S upon one minus S into PMD, another important and simple formula. कमाल का सूत्र ये आता है और बेटा ऑब्जेक्टिव देकर जाता है। अच्छा जी ठीक है। फिर देखिए यहां पर एक टर्म आता है बेटा जिसे जाना जाता है रोटर एफिशिएंसी के नाम से। तो रोटर एफिशिएंसी हम लोग लिखते हैं पीएमडी बाय पीजी, यही आता है बेटा वन माइनस एस, और यही आता है एन अपॉन एन एस के बराबर। ये क्या आता है? रोटर एफिशिएंसी। एक और आता है बेटा जिसे जानते हैं, जिसे जानते हैं ओवरऑल, ओवरऑल एफिशिएंसी, क्या कहते हैं? ओवरऑल एफिशिएंसी, ओवरऑल एफिशिएंसी, हाँ बिल्कुल सर। तो बेटा ये आती है shaft power, shaft output power, shaft output power upon में स्टेटर इनपुट पावर, अपॉन में स्टेटर इनपुट पावर, ये देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है। क्लियर है? हेलो, आवाज आवाज सब ओके जा रही है? आपके यहाँ नेटवर्क का इशू होगा इसलिए कुछ दिक्कत आ रही होगी। चलिए बेटा ये बताइए क्लियर है? हमें एक एक ऑब्जेक्टिव को तलाशना है, हमें एक एक ऑब्जेक्टिव को तलाशना है कि यहां से कुछ संभावनाएं हैं, यहां से संभावनाएं हैं।
जल्दी से जल्दी से बोलिए। देखिए मुझे ये फर्क नहीं पड़ता कि भाई कितने बच्चे इस कोर्स में एनरोल हो गए नहीं हो गए, लेकिन एग्जाम अगर आप लोगों का नजदीक है तो फिर भैया रिवीजन भी कीजिए और जो आपके लिए टेस्ट सीरीज बनाई है, जो दी है बेटा, उसको भी बिल्कुल अपने दिमाग में उतार लीजिए। चलिए आगे बढ़े तो छोटी सी एक चीज को और सीख कर जाइए, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन छोटी सी इंडक्शन से रिलेटेड एक पॉइंट को और सीख कर जाइए। देखिए जिसे लिखते हो सर्किल डायग्राम, तो पेपर में क्या संभावनाएं बनती है जरूर देखिएगा ध्यान से। ज्यादा कुछ तो आता नहीं है, लेकिन अगर आ जाए तो क्या आ सकता है, क्या संभावनाएं हैं। तो देखिए बेटा सर्किल डायग्राम को आपने डिटेल में जब मैंने बात की थी, पढ़ाया था, अच्छा जी, तो उस समय भी देखा था मैंने, उस समय भी कहा था कि इंपॉर्टेंट चीजें जो है उसको कभी छोड़िएगा मत। देखो सर्किल डायग्राम से क्या चीजें आने की संभावनाएं हैं, किसके लिए ड्रॉ नहीं करोगे, किसके लिए ड्रॉ नहीं है, फ्रीक्वेंसी के लिए नहीं, ये परफॉर्मेंस प्रिडिक्ट या परफॉर्मेंस एनालिसिस के लिए ड्रॉ किया जाता है। ओके, तो ध्यान से देखिएगा, यहां आता है I W, ये बनाया था बेटा हमने I am, और प्यारे बच्चों ये बना था यहां पर आई नॉट. क्या बना था? आई नॉट बना था। फिर देखिए यहां से स्टार्ट हुआ था डायामीटर की कहानी, बोलो बाबा केदारनाथ की जय। यहां से बना था बेटा डायामीटर, ये डायामीटर बना था, ये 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 डायामीटर था जिसका यानी ये था आपका x1 upon में x2 dash, ये था बेटा डायामीटर किसका, सर्किल का। यहां से आपने रेडियस सेलेक्ट करके एक सर्किल ड्रॉ किया था ये। तो नंबर वन पर ऑब्जेक्टिव स्टूडेंट क्या है, V1 upon x one plus x two dash. क्या पूछा जाता है कि इंडक्शन में सर्किल डायग्राम का डायामीटर क्या लिया जाता है, V1 upon x one plus x two dash. देखो रेजिस्टेंस पार्ट नहीं है बेटा इसमें। फिर यहां से, यहां से इसमें आप जोड़ते थे, आपको याद आएगा आई टू डैश, और प्यारे बच्चों यहां से ये आ जाता था I one. अच्छा, अब इसमें कुछ देखने की करने की जरूरत नहीं होती। ये जो यहां से यहां है ये डिनोट करता है बेटा इसमें कांस्टेंट लॉसेस को, यानी कि कौन से कांस्टेंट लॉस, कोर प्लस एक तरह से फ्रिक्शन को। तो ये तो हो गया जी कांस्टेंट लॉसेस वाला पार्ट। ओके सर, कोई बात नहीं, ठीक है। I W, अब यहां पर एक ये समझना है।
हम लेते हैं S बराबर वन, तो प्यारे बच्चों S बराबर वन पर हमें मिलता है शॉर्ट सर्किट करंट। यहां से जब हम मिलाएंगे, अब दिमाग में रखिएगा कि ये लाइन कहलाती है, ये लाइन कहलाती है पावर लाइन। तो S बराबर वन क्या देती है? पावर लाइन, ये पूछा जा सकता है। दूसरा पॉइंट यहां से ये है कि S बराबर इनफाइनाइट क्या देगा? तो बेटा ये देता है टॉर्क लाइन। प्यारे बच्चों टॉर्क लाइन देता है। देखो जितनी चीजें बता के भेज रहा हूं फाइनल टाइम में, इसमें एक में भी धोखा नहीं देना है, मतलब कि एक को भी छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है। चलिए यहां पर आइएगा, बढ़िया से अपना तैयारी करो। तो देखो यहां से पावर लाइन से जो ये लाइन खींची जाती है, ये जैसे मैंने कहा ये P है और ये R है इसमें, और ये T है, तो ये होता है टोटल कॉपर लॉस, जिसमें P और T देता है rotor copper loss, rotor copper loss. तो बेटा जो टॉर्क लाइन है वो सेपरेट करती है रोटर कॉपर लॉस को और इसे स्टेटर कॉपर लॉस को, स्टेटर कॉपर लॉस को। तो S tends to one power line देती है, S बराबर इंफिनिटी आपको टॉर्क लाइन देती है। फिर देखिए यहां से परपेंडिकुलर जब हम खींचते हैं यहां से, और एक लाइन यहां से वर्टिकल हम ये ड्रॉ करते हैं, ये हमने ले लिया यहां पर ए और बी। तो बेटा ये बताता है, ये बताता है maximum power output, maximum power output बताता है, मैक्सिमम पावर आउटपुट बताता है। अच्छा जी, इसी प्रकार से टॉर्क लाइन से जब हम लाइन लेते हैं ए बी, ये सी और डी, तो बेटा सी और डी बताता है यहां पर maximum torque output, maximum torque output बताता है बेटा। बताइए क्लियर? ये चीजें एटलीस्ट आपको यहां करके जानी चाहिए। छह या सात चीजें मैंने बताई है। क्या यहां पर रोटर कॉपर लॉस बताएगा, क्या बेटा आपका स्टेटर कॉपर लॉस होगा, पावर लाइन क्या है, टॉर्क लाइन क्या है। अरे हो गया, हो गया तो भैया खत्म। अब बढ़ते हैं आगे। ये था हमारे इंडक्शन वाली कहानी, अब पूरा रिवाइज करा दिया इंडक्शन, एक बार अपने आप से भी बिल्कुल देखिएगा, इंपॉर्टेंट चीजें हमारी सब खत्म। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए नेक्स्ट चलेंगे सिंक्रोनस मशीन पर। अब आइए इंपॉर्टेंट चीजें मेंशन करते हैं सिंक्रोनस मशीन की।
पहले सिंक्रोनस मशीन में SYNCHRONOUS GENERATOR की बात करते हैं। पहले सिंक्रोनस मशीन में SYNCHRONOUS GENERATOR, देखिए जी, स्टेटर जो होता है, स्टेटर में थ्री फेज वाइंडिंग करते हो, पूरे बोर्ड को देखिए किस तरह किस अंदाज में भरता हूं मैं, थ्री फेज वाइंडिंग करते हो और ये हमेशा एसी से डील करता है। ओके, रोटर आप, रोटर हमेशा क्या आप डीसी वाइंडिंग करते हो, रोटर पर आप हमेशा डीसी वाइंडिंग करते हो, करते हो और दो तरीके से रोटर को बनाते हो। एक होता है साइलेंट पोल टाइप, एक क्या है silent pole type. Silent pole type से आपके 2016 वाले एग्जाम में एक सवाल था। तो साइलेंट पोल टाइप की चर्चा जब आप करेंगे, देखिए जी, इसमें आपको मिलेगा लार्ज डायामीटर, रिवीजन ऐसा कि कुछ छूटे ना और जबरदस्ती का टाइम खर्च ना हो, लार्ज डायामीटर। फिर आता है short axial length, short axial length, okay sir. फिर आगे बढ़ जाइए, क्या आता है more number of pole, more number of pole, more number of pole, number of pole यहां पर अधिक यानी ज्यादा, लो स्पीड, लो स्पीड, ओके। और याद रखिएगा कहां पर यूज होता है, हाइड्रो टरबाइन में, हाइड्रो पावर प्लांट में इस्तेमाल होता है। ये किसके विशेषता हमने लिखी साइलेंट पोल के बारे में, बस मेरी बात को सुनते हुए चलिए, हाँ दिमाग में उतारते हुए चलिएगा। एक होता है बेटा cylindrical, cylindrical pole type. Cylindrical pole type में हम ये देखते हैं, सिलेंड्रिकल पोल टाइप में हम क्या देखते हैं सर, देखते रहो क्या क्या मैं बनवाता हूं आपको। ये क्या हो गया बेटा साइलेंट पोल टाइप, ये चर्चा करते हैं हम सिलेंड्रिकल पोल टाइप के बारे में। तो यहां पर होता है शॉर्ट डायामीटर, यानी कि डायामीटर कम, शॉर्ट डायामीटर। फिर बात आती है लार्ज एक्सियल लेंथ, बिल्कुल सर सही बात, लार्ज एक्सियल लेंथ की बात आ जाती है बिल्कुल। फिर देखिएगा क्या बनता है, large axial length, less number of pole, less number of pole, less number of pole, number of pole यहां पर कम है। फिर जरा आगे चलिएगा, ये हाई स्पीड पर चलता है, ये हाई स्पीड के लिए बना है भाई। फिर आगे चलिएगा कहां होता है, न्यूक्लियर में और थर्मल पावर प्लांट के लिए अच्छा है, ठीक है। तो ये हो गई हमारे लिए यहां पर इंपॉर्टेंट चीजें। किसके बारे में लिखी ये इंपॉर्टेंट चीजें, ये कहां से आ गया, किसके बारे में लिखी? ये इसके क्लासिफिकेशन ऑफ रोटर के बारे में लिखी हमने कि रोटर में क्या क्या समानता भाई, ये हमने लिख लिया, किस तरह की क्या क्या विशेषताएं थी। अच्छा जी, ये हो गया काम तमाम इसके दो अलग अलग तरह के रोटर का। स्टेटर में दो प्रकार से वाइंडिंग आप करते हैं बेटा, एक होती है कौन सी वाइंडिंग बोलो, एक होती है शॉर्ट पिच वाइंडिंग। देखिए क्या, short pitch winding, short pitch winding. अच्छा जी, शॉर्ट पिच वाइंडिंग के लिए कॉइल स्पैन फैक्टर होता है केसी बराबर में वोल्टेज इन वोल्टेज, ये भी आता है voltage in short pitch, voltage in short pitch upon में voltage in full pitch winding, voltage in full pitch winding, voltage in full pitch winding. और बेटा याद रखिए केसी बराबर में होता है cos alpha by two. Alpha क्या है? जितने एंगल से हमने वाइंडिंग को शॉर्ट किया है। बेटा याद रखिए एन हार्मोनिक्स के लिए cos n alpha by two लिखते आते हैं। और याद रखिएगा अल्फा बराबर में पाई बाई एन हुआ करता है, अल्फा बराबर में पाई बाई एन हमें मिल जाता है। और याद रखिए क्या क्या एडवांटेज है, रिड्यूस हार्मोनिक्स, क्या कहेंगे? रिड्यूस हार्मोनिक्स। बेटा हार्मोनिक्स को कम करता है, फिर ये भी दिमाग में होना चाहिए, हार्मोनिक्स को कम कर रहा है, समझ जाइए। और ये भी एडवांटेज में आता है कि लेस या फिर कहें सेविंग इन कंडक्टर मटेरियल। क्या कहेंगे बेटा? सेविंग इन कंडक्टर, क्या कहेंगे? Saving in conductor material, saving in conductor material, बिल्कुल कह दीजिए सेविंग इन। और डिसएडवांटेज बहुत बड़ा आ जाता है, low induced EMF, low induced EMF, ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज देखने को मिल रहा है। किससे बेटा? शॉर्ट पिच वाइंडिंग से रिलेट करते हुए है जी। ये तो ये ना न्यूक्लियर वाला, ये टर्बो, ये अल्टरनेटर टर्बो। चलो नेक्स्ट आगे चलिएगा बेटा, एक और होता है देखिए हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग। क्या कहेंगे? डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग, डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग। तो देखिए डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग जैसे ये होता है तो फुल पिच के लिए बेटा याद रखिए, फुल पिच के लिए सर क्या लिखते हैं? सर केसी बराबर वन आता है। और विद्यार्थियों जब शॉर्ट पिच की चर्चा करते हैं क्या आता है? केसी लेस देन वन लिखा जाता है। याद रखिए डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग में कुछ चीजें, बीटा बराबर में 180 डिग्री बेटा पोल्स अपॉन में स्लॉट्स, पोल अपॉन में स्लॉट, ये होता है, ये कहलाता है कुछ और नहीं स्लॉट एंगल। क्या कहलाएगा बेटा? स्लॉट एंगल। क्या कहलाएगा? स्लॉट एंगल। बीटा बराबर 180 degree into poles upon slot. एक और होता है एम, एम क्या होता है?
ये कहलाता है स्लोट्स, नंबर ऑफ स्लोट्स कितने, पर पोल पर फेज, स्लोट्स पर पोल पर फेज, ये होता है डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग। याद रखिए केडी बराबर में जो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर है ये आता है EMF in distributed winding, EMF in distributed winding upon में ईएमएफ इन डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग बेटा अपॉन में ईएमएफ इन कॉन्सेंट्रेटेड वाइंडिंग। बताओ लिखाया कि नहीं? ईएमएफ इन कॉन्सेंट्रेटेड वाइंडिंग बेटा लिखाया कि नहीं? ये हमेशा शॉर्ट के लिए क्या आता है? लेस देन वन आता है, लेस देन वन आता है। कॉन्सेंट्रेटेड के लिए याद है, कॉन्सेंट्रेटेड के लिए बेटा कॉन्सेंट्रेटेड वाइंडिंग के लिए क्या बनता है? के डी बराबर में वन आता है। कब? जब वाइंडिंग क्या होती है? कॉन्सेंट्रेटेड होती है, कॉन्सेंट्रेटेड होती है। इसका सूत्र आता है के डी बराबर में sine M, sine M beta by two upon M, यहां नहीं लिखते चलो, क्या आता है? के डी बराबर में sine M beta by two upon में M sine beta by two. बेटा ये कहानी आती है हमारी के डी के लिए। बताओ एक भी चीज छुटी नहीं छुटी? ये रहा के डी। चलिए इसके बाद हमने देखा आर्मेचर रिएक्शन की कहानी। तो देखो बेटा आर्मेचर रिएक्शन से सवाल आता है, आर्मेचर रिएक्शन से सवाल आता है, आर्मेचर रिएक्शन से सवाल आता है। क्या? एक होता है यूनिटी पावर फैक्टर, क्या कहेंगे हम यूनिटी पावर फैक्टर पे कैसा इफेक्ट है? क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट। क्या कहेंगे? क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट। अभी बात किसकी चल रही है? शुरू में सिंक्रोनस मशीन में बात चल रही है SYNCHRONOUS GENERATOR की। एक आता है बेटा zero power factor lagging, zero power factor lagging यानी फाइव बराबर नब्बे की बात हो रही है। तो बेटा यहां होता है डी मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट, क्या कहेंगे? डी मैग्नेटाइजिंग हो गया। अच्छा, और क्या है बेटा यहां पर? ये है ओवर एक्साइटेड में। क्या है बेटा? ओवर एक्साइटेड में। एक होता है जीरो पावर फैक्टर लीडिंग, क्या होगा बेटा? जीरो पावर फैक्टर लीडिंग में काम करता है कैसे? मैग्नेटाइजिंग। क्या कहेंगे बेटा? मैग्नेटाइजिंग एंड अंडर एक्साइटेड। क्या कहेंगे? अंडर एक्साइटेड। बेटा ये हो जाती है जो इंपॉर्टेंट पेपर में पूछता है आप लोगों के, ये हो जाता है आर्मेचर रिएक्शन की कहानी जो नॉर्मली पेपर में बनता है, पूछता है। ठीक है, लिखा सभी ने?
हाँ जी, फिर देखिएगा बेटा, नेक्स्ट चलिएगा, नेक्स्ट चलिएगा, आपको ये समझना पड़ेगा। देखिए इक्विवेलेंट सर्किट ये बनती है, ये बनती है इक्विवेलेंट सर्किट EF। यहां से सवाल देखिए कितना मस्त बनता है। ये बनता है आर ए और ये बनता है जे एक्स एक्स। अब देखिए जे एक्स एक्स, पहले हम लोग देखते हैं किसके लिए बात करेंगे, पहले हम चलेंगे सिलेंड्रिकल के लिए। ये होता है बेटा वी। कमाल कर दीजिएगा भाई, बढ़िया तरीके से अपना पढ़ लो, बढ़िया तरीके से रिवाइज करिए, एग्जाम में बिल्कुल हिट करिए इन चीजों को। देखिएगा आपको पता है कि एक्स एक्स किस किस का कॉम्बिनेशन है बेटा, ये आर्मेचर और आर्मेचर रिएक्शन के कारण जो रिएक्टेंस है ना, इसका एक कॉम्बिनेशन है। देखिए जब हम इंपॉर्टेंट देखिएगा दोस्तों क्या है, इंपॉर्टेंट देखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट देखिएगा ये पॉइंट को। जब ये कौन सी साइड है, ये है डेवलप्ड साइड, इसमें जनरेटर में ये है आउटपुट साइड। जब आर ए इंपिडेंस को हम नेग्लेक्ट नहीं करते, कंडीशन देखिए क्या बनती है, डेल बराबर में मैक्सिमम पावर के लिए 180 माइनस के थीटा जेड। थीटा जेड पता है क्या बीमारी है, लिख लो, थीटा जेड बराबर में tan inverse X X by R A बेटा ये है। और याद रखिए ये कब है, ये कंडीशन है मैक्सिमम पावर डेवलप की, और यहां पर आएगा डेल बराबर में theta S maximum power output के लिए शर्त। बेटा ये तो मतलब पूछता है। अब याद रखिएगा, याद रखिए if R A tends to zero, यदि आर ए को हम जीरो मान लेंगे तो क्या होगा सर, देखो क्या होगा, आपको करना है बेटा इसके बाद में पी जितना भी डेवलप या इनपुट है उतनी ही पावर आउटपुट पे देखने को मिलेगी बेटा, और ये होगा V E F by X X और क्या कहेंगे बेटा साइन डेल। तब कंडीशन क्या आती है, तब कंडीशन आती है डेल बराबर 90। ये कब होता है, जब आर ए का मान शून्य आता है। जल्दी से लिखिएगा बेटा, आगे चलें, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट है हमारा, इसी से आगे चलते हैं। जब हम ये चीजें सीखते हैं और जानते हैं, चलो तो यहीं से हम लोग बनाते हैं। देखिए यहीं से हम लोग सीखते हैं इफेक्ट ऑफ Excitation, effect of varying of excitation. तो देखिए इफेक्ट ऑफ एक्साइटेशन जब हम लोग सीखते हैं, यानी कि एक्साइटेशन को वेरी करके, तो जनरेटर में यहां पहले हम सीखते हैं एक्साइटेशन को वेरी करेंगे और टरबाइन इनपुट को बेटा हम कांस्टेंट रखते हैं। टरबाइन इनपुट को बेटा हम क्या रख रहे हैं इस खेल के लिए, कांस्टेंट रखते हैं। यहीं से बनता है वे कर्व और बेटा इन्वर्टेड वे कर्व। देखिए दिमाग में रखिएगा, ये आ गया बेटा यहां पर IF और ये आ गया यहां पर IA। ये यूनिटी पर, ये पेपर में बहुत बार पूछ रहा है बेटा, यूनिटी पावर फैक्टर पे सबसे कम होगा, एक्साइटेशन बढ़ना जनरेटर में होगा, रिजल्ट होगा बेटा लैगिंग की तरफ आर्मेचर करंट बढ़ता जाएगा, और विद्यार्थियों कम होने का मतलब है लीडिंग की तरफ। ये क्लियर होना चाहिए हर एक मेरे शेर और शेरनियों को। फिर चलिएगा नेक्स्ट, यही से हम देखते हैं, यही से हम देखते हैं कि ये एक आता है inverted V curve, IF और पावर फैक्टर। तो याद रखिएगा सबसे बेस्ट पावर फैक्टर आपको मिलेगा यूनिटी पर ही। यूनिटी से यदि एक्साइटेशन को बढ़ाओगे तो पावर फैक्टर गिर जाएगा। किस तरफ गिर जाएगा? लैगिंग की तरफ। और बेटा इस तरफ क्या आ जाएगा मेरे शेरों? लीडिंग की तरफ हो जाएगा। बिल्कुल दिमाग में सेट रखिए, परफेक्ट रखिए। फिर आगे बढ़ते हैं बच्चों, क्या होगा? <coughs> सॉरी, फिर देखिए हम कहते हैं generator, generator power factor determine, ये ऑब्जेक्टिव बनता है, बहुत बढ़िया। पावर फैक्टर डिटरमाइंड बाय या डिटरमाइन किसके अकॉर्डिंग? अकॉर्डिंग टू लोड। किसके अकॉर्डिंग होगा बेटा? डिटरमाइन किया जाता है लोड के अकॉर्डिंग, और करेक्शन किया जाता है, करेक्शन किया जाता है किसके अकॉर्डिंग? किसको चेंज करेंगे बेटा? एक्साइटेशन को चेंज करके करेंगे। एक्साइटेशन को चेंज करके चेंज किया जा सकता है पावर फैक्टर को, और डिटरमाइन किसके अकॉर्डिंग किया जाता है? लोड के अकॉर्डिंग हम कैलकुलेट करते हैं, हम डिटरमाइन करते हैं। चलिए जी यहां से आगे चलते हैं। देखिए और क्या इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिलती है, आप इसको बिल्कुल दिमाग में रखिएगा, ये और ये बिल्कुल सवाल पूछता है, ठीक है जी। फिर थोड़ा सा आगे चलिएगा तो हमने ये देखा है, हमने देखा है variation in turbine input, variation in turbine input, variation in turbine input. और यहां वेरिएशन इन टरबाइन इनपुट में हमने क्या माना है, हमने लिया है कांस्टेंट एक्साइटेशन। हमने क्या लिया है? कांस्टेंट एक्साइटेशन। तो यहां से ये डेल का मान बहुत पूछ रहा है बालको, याद रखिएगा। ये ईएफ कहां होना चाहिए? ईएफ हमेशा आगे बनेगा जनरेटर के केस में। ये क्या हो गया? ईएफ, ये बना आईए और एक्सएक्स। तो देखिए इसमें हमें ईएफ को कांस्टेंट लगा दिया जी, EF को कांस्टेंट लगा दिया। टरबाइन इनपुट बढ़ने का मतलब है इस तरफ को जाना, ये सब चीजें मैंने बहुत डिटेल में पढ़ा रखी है। इधर टरबाइन इनपुट डिक्रीज होगा और इधर को इंक्रीज होगा। तो याद रखिए अगर टरबाइन इनपुट इंक्रीज होता है तो यहां से जो डेल का मान है वो इंक्रीज होगा, और टरबाइन इनपुट अगर डिक्रीज होता है, ये पेपर में फंसते हैं, तो डेल का मान आपको डिक्रीज होता हुआ दिखेगा। यही आएगा, इसके अलावा कुछ करने की आवश्यकता आपको भयंकर वाली नहीं है। ये बिल्कुल आता है आप लोगों के एग्जाम में, डेल का मान कम होना, डेल का मान ज्यादा होना, किसके अकॉर्डिंग, किसके अकॉर्डिंग बेटा, variation in turbine input with constant excitation. चलिएगा देखिए, आपको बता दूं, आपको बताना चाहूंगा पैरेलल ऑपरेशन के बारे में। देखिए जब हम पैरेलल ऑपरेशन की बात करते हैं, पैरेलल ऑपरेशन से रिलेटेड देखिएगा कुछ डाटा है यहां पर, बिल्कुल दिमाग में रखिएगा। तो बेटा ये शर्त है बिल्कुल जिनको पूछता है, सेम वोल्टेज, क्या कहेंगे, same voltage same frequency, same voltage same frequency, और बेटा क्या बनता है यहां पर, सेम फेज सीक्वेंस। क्या, सेम फेज सीक्वेंस। ये तीन शर्त मेरे बच्चों यहां पर सेटिस्फाई होती है तभी जाकर पैरेलल ऑपरेशन के बारे में सोचा जाता है, अन्यथा नहीं। पैरेलल ऑपरेशन कराने के हमारे पास जो मेथड होता है, एक होता है पहला जो मेथड हम देखते हैं, पहला मेथड होता है one dark and two bright lamp method. Two, या ये छोड़ो, ये छोड़ो, आप इंपॉर्टेंट लिखिएगा इसमें, जो बेस्ट मेथड होता है पैरेलल ऑपरेशन के लिए ये हो, होता है सिंक्रोस्कोप, क्रोनोस्कोप, ये बेस्ट मेथड की कैटेगरी में आता है। बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है, पैरेलल ऑपरेशन से यही चीजें कंडीशन खासकर से पूछता रहता है। Same voltage same frequency same phase sequence, तो बेस्ट होता है सिंक्रोनोस्कोप मेथड। हमने बेटा पढ़ रखा है, बिल्कुल सीखा हुआ है हमने, कुछ चीज स्किप की ही नहीं इसमें। ये भी सब अलग-अलग बनाने के बाद हम यहां पहुंचे थे, सब चीजें बना बना रखी है हमने। अच्छा जी, ये कहानी थी बेटा पैरेलल। एक शब्द होता है देखिए वोल्टेज रेगुलेशन, क्या होता है वोल्टेज रेगुलेशन। तो वोल्टेज रेगुलेशन का मतलब होता है, वोल्टेज रेगुलेशन आप लिखते हो no load voltage, no load voltage minus full load voltage, full load voltage upon में full load voltage, full load voltage with constant excitation, with constant excitation, ये होता है जी। अब देखो यहां से कुछ चीजें हैं बेटा, क्या <coughs> एक मेथड होता है ईएमएफ मेथड, ईएमएफ मेथड, जिसे हम लोग कहते हैं पेसिमिस्टिक मेथड। क्या कहेंगे? पेसिमिस्टिक मेथड। तो ये अच्छा नहीं होता क्योंकि इसमें वोल्टेज रेगुलेशन देखने को मिलता है मोर, यानी कि ज्यादा। एक होता है बेटा एमएमएफ मेथड। क्या होता है? MMF method. अच्छा, तो एमएमएफ मेथड होता है ऑप्टिमिस्टिक, ऑप्टिमिस्टिक मेथड की कैटेगरी में ले लेते हैं बेटा। एक होता है हमारा पोर्टियर ट्रायंगल मेथड, एक होता है पोर्टियर ट्रायंगल मेथड। देखो पोर्टियर ट्रायंगल मेथड से दो चीजें बड़ी शानदार बन के सामने निकल के आती है बेटा। ये डायग्राम देकर कई बार पूछता है ये क्या डिनोट करता है, तो आपको देखिए याद आएगा, आपको याद आएगा ये तो था ओसीसी, अभी ओसीसी से रिलेटेड बात भी करने वाले हैं, और ये बनता था जेडपीएफसी। तो यहां आप एक रेटेड वोल्टेज लेते थे, रेटेड वोल्टेज लिया, अच्छा जी, फिर यहां से आप ये देखते थे कि एक लाइन यानी कि एक ट्रायंगल खींचते थे ये वाला। तो बेटा ये है पी और ये है क्यू, आपसे पूछा जाता है, ये आता है ईजी नॉर्मली या ईएफ। तो बेटा आपसे पी क्यू पूछा जाता है मेरे बच्चों, पी और क्यू क्या डिनोट करता है पोर्टर ट्रायंगल से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये डिनोट करता है I A X A, armature leakage voltage drop को, आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप को। और याद रखिएगा पोर्टियर रिएक्टेंस का मतलब होता है एक्स ए पी, पी मतलब पोर्टियर, इसका मतलब होता है पोर्टियर रिएक्टेंस का। देखो क्या मतलब होता है पोर्टियर रिएक्टेंस, जब हम लिखते हैं पोर्टियर रिएक्टेंस का मतलब होता है armature plus field reactance, armature plus field reactance, ये मतलब होता है आर्मेचर प्लस फील्ड रिएक्टेंस, ये मतलब होता है पोर्टियर रिएक्टेंस का बेटा। ये आपके लिए बहुत जरूरी चीजें हैं। लिखा आपने बेटा, लिखा आप लोगों ने सभी ने ये? हाँ जी। फिर देखिए याद रखिएगा जो सैचुरेशन इंपिडेंस होता है, सैचुरेशन इंपिडेंस होता है वो लेस देन अनसैचुरेशन इंपीडेंस होता है बेटा, याद रखिएगा। ये भी याद रखिएगा जो अनसेचुरेशन इंपीडेंस है, जो अनसेचुरेशन इंपीडेंस है स्टूडेंट, अनसेचुरेशन इंपीडेंस लीनियर होता है, और जो सेचुरेशन इंपीडेंस है बेटा, जो सेचुरेशन इंपीडेंस है वो नॉन लीनियर होता है। क्या होता है वो बेटा आपका नॉन लीनियर होता है, नॉन लीनियर होता है बेटा। ये पॉइंट सब आपके दिमाग में छपे होने चाहिए, ये आपका नॉन लीनियर देखने को मिलता है। चलिए देखिएगा, फिर आते हैं बेटा हम साइलेंट पोल की कहानी पर। साइलेंट पोल मशीन की कहानी को जरा समाप्त करते हैं बेटा। यहां से दो तीन चीजें आती है, बहुत ही सटीक चीजें आती है, बहुत ही दमदार चीजें आ जाती है विद्यार्थी। क्या क्या सर, देखिए यहां पर जो पावर हमें देखने को मिलेगी वो पावर हमें देखने को मिलती है V E F by X D sine del plus में V square by two one upon X Q minus के वन अपॉन एक्स डी, और बेटा आता है प्रभु के दया से साइन टू डेल। आपको बताना चाहूंगा कि एक्स डी का मतलब यहां आर्मेचर प्लस में आर्मेचर रिएक्शन के डायरेक्ट कंपोनेंट से हुआ करता है, और प्यारे बच्चों एक्स क्यू का यहां पर आर्मेचर प्लस में आर्मेचर के क्वाड्रेचर कंपोनेंट से मतलब हुआ करता है। ये दो तरह के साइलेंट हमें दो तरह की पावर एक साथ बेटा देता है। सर कौन कौन सी पावर देता है, कौन कौन सी पावर देता है, ध्यान से सुनिएगा बेटा। ये देता है एक्साइटेशन के कारण, ये देता है एक्साइटेशन के कारण, और ये देता है बेटा रिलक्टेंस के कारण। किसके कारण? रिलक्टेंस के कारण देता है। तो याद रखिएगा, याद रखिएगा ये पावर मैक्सिमम मिलती है 90 पर, और बेटा ये पावर मैक्सिमम मिलती है 45 पर। अब जो टोटल रिजल्टेंट मैक्सिमम मिलता है, total resultant power, total resultant power जो हमें मैक्सिमम मिलती है वो मिलती है साइलेंट में लेस देन बेटा 90 के लिए, करा रखा है आपको ये लेस देन 90 के लिए। अच्छा फिर देखिएगा इसी को थोड़ा सा हम लेकर चलते हैं मोटर के केस में टॉर्क। तो बेटा ये हो जाएगा वन अपॉन ओमेगा एस, दो तरह से वी ई एफ बाई क्या कहेंगे X D sine del plus में बेटा V square by V square by two V square by two, ये हो जाएगा one upon X Q minus K X D और बेटा साइन टू डेल। तो हमें यहां पर ये सिर्फ देखना होता है, ये हमें दिमाग में रखना है कि ये टॉर्क है एक्साइटेशन का और ये रिलक्टेंस टॉर्क है। ये क्या है? एक्साइटेशन के कारण टॉर्क है, यानी कि एक्साइटेशन टॉर्क नाम दे दिया बेटा हमने इसे, और मेरे प्यारे बच्चों इसे नाम दे दिया हमने रिलक्टेंस टॉर्क। क्या नाम दिया देखिए हमने, रिलक्टेंस टॉर्क नाम दे दिया हमने। तो यही एक कारण होता है कि सिंक्रोनस मोटर में यदि एक्साइटेशन टॉर्क शून्य हो जाए तो बेटा रिलक्टेंस टॉर्क प्रेजेंट रहेगा। तो एक्साइटेशन हटाने के बाद भी इफ एक्साइटेशन रिमूव, हम क्या लिखेंगे, if excitation is removed removed and load reduced, and load reduced, अगर लोड को रिड्यूस कर दे, load reduced, then motor runs with, runs with reluctance torque, reluctance torque run करेगा रिलक्टेंस टॉर्क के साथ में बेटा। उसकी करैक्टरिस्टिक्स कैसी हो जाएगी, रिलक्टेंस टॉर्क वाली करैक्टरिस्टिक्स देखने को मिल जाएगी। ठीक है जी, चलिए फिर यहां पर एक और आता है सिंक्रोनाइजिंग पावर। अच्छा जी, तो सिंक्रोनाइजिंग पावर देखिएगा इसी के लिए क्या बनेगा, मतलब साइलेंट पोल के लिए V E F by X D cos del plus में V square one upon X Q minus K X D और कॉस टू डेल। बेटा ये सिंक्रोनाइजिंग पावर आ जाती है। सिंक्रोनाइजिंग पावर वो पावर होती है जो सिंक्रोनाइजिंग में बनाने के लिए जरूरी होती है। और याद रखिएगा फॉर परफेक्ट सिंक्रोनिज्म, क्या कहेंगे बच्चों, परफेक्ट सिंक्रोनिज्म क्या कहेंगे बेटा, परफेक्ट सिंक्रोनिज्म के लिए पी सिंक्रोनिज्म कितना आएगा बेटा, जीरो देखने को मिलेगा। इसी से हम ये भी कर सकते हैं सिंक्रोनस टॉर्क बताइएगा, तो बेटा पी सिंक्रोनस अपॉन में ओमेगा एस लगाकर सिंक्रोनस टॉर्क भी निकाला जा सकता है। ये रही बेटा इंपॉर्टेंट चीजें, पूरी इंपॉर्टेंट चीजें आपके सामने प्रस्तुत है। अरे यही तो चीजें पढ़ते हो आप, मेन मेन यही तो चीजें हैं SYNCHRONOUS GENERATOR से संबंधित। तो ये, ये जो सेशन मैं ले रहा हूं भाई, ये सेशन आपके लिए हिंट्स है कि फाइनल टाइम पे नोटबुक उठाइएगा, एक बार देख लीजिए उसको, अपना रफ पेज निकालिए और बेटा इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिए सभी सब्जेक्ट के। एग्जाम को तभी हिट कर पाओगे जब फाइनल आप अच्छे से रिवाइज करके जाएंगे। तो ये सेशन आप लोगों को नींद से जगाने के लिए है।
अरे पूरा कर लिया ना जनरेटर, कैसा लगा पूरा जनरेटर को रिवाइज करके? जो जिन बच्चों ने पहले से चीजें सीखी हुई है, पढ़ी हुई है, वो रियली में मजा आएगा उनको सीखने में चीजें। एक होती है डिटेल स्टडी, डिटेल स्टडी जो होती है बेटा वो तो लंबे समय तक काम आती रहेगी और लंबा समय देना भी पड़ता है डिटेल स्टडी में। अगर हम डिटेल में चीजें नहीं जानेंगे तो हम टफ पेपर को, जो अच्छा लॉजिकली पेपर आ जाएगा उसको हिट नहीं कर पाएंगे। क्योंकि देखो हम शॉर्ट रिवीजन इसलिए करते हैं, शॉर्ट रिवीजन इसलिए करते हैं कि जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, इंपॉर्टेंट पॉइंट वो हमें थ्रूली अपना याद है। लेकिन अगर कॉन्सेप्ट की बात करें तो देखिए अभी भी कॉन्सेप्ट का मतलब तो ये था कि बेटा इक्विवेलेंट सर्किट बनाई जाती, इक्विवेलेंट सर्किट से फेजर डायग्राम भी बनाए जाते, इक्विवेलेंट सर्किट से पूरी पावर को ड्राइव भी किया जाता, वहां से एक्टिव रिएक्टिव पावर के सूत्र आते, उनको फिर वेरी करवा के ग्राफ में ड्रॉ करते। तो बेटा डिटेल थ्योरी तो आपकी जड़ें हैं, डिटेल तो आपको सीखना ही चाहिए और पढ़ना चाहिए। लेकिन जब एग्जाम आता है तो उस समय हमें क्रीम निकालनी होती है हर टॉपिक की, और बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ऐसे इंटरेस्टिंग सेशन आप लोगों को मेरी तरफ से भैया मिलते रहेंगे। Thank you and all the very best.